नमस्कार आप सभी को आपके ही अपने प्यारे से YouTube channel VR education के ऊपर में आप सबों का बहुत बहुत स्वागत है और आशा और उम्मीद करता हूं कि आप सब एकदम स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे और आप अपनी तैयारी में एकदम व्यस्त होंगे। ठीक है, तो जो भी बच्चे इस बार 2025 में फाइनल ट्वेल्थ का एग्जाम देने वाले हैं और हिंदी उनका सब्जेक्ट है, तो आप चाहे साइंस के विद्यार्थी हैं, चाहे आप आर्ट्स के विद्यार्थी हैं या फिर आप कॉमर्स स्ट्रीम्स के हो, तो किसी भी स्ट्रीम्स के आप विद्यार्थी हो, सबके लिए हिंदी का जो पेपर है वो समान नहीं होने वाला है। ठीक है, तो चलिए इसमें बहुत सारे टॉपिक्स आपको कवर करा चुके हैं। हर टॉपिक के जितने भी प्रमुख एमसीक्यू थे वो सारे कवर करा दिए। जैसे पहले चैप्टर आपका बातचीत था, ठीक है, बालकृष्ण भट्ट जी का, वो भी आपको करा दिए। दूसरे चैप्टर उसने कहा था, वो भी आपको करा दिए हैं। ठीक है, तीसरे चैप्टर की बात कर ले, संपूर्ण क्रांति जयप्रकाश नारायण जी का, वो भी करा दिए। और चौथे चैप्टर जो कि आपका अर्धनारीश्वर था, वो भी आपको करा दिए हैं। ठीक है, चलिए आ, इसके अलावा आज पांचवा चैप्टर के ऊपर में मुख्य रूप से प्रकाश होगा और इस चैप्टर का नाम क्या है, रोज। और रोज टॉपिक से जितने इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है वो सारे के सारे आ, लिए गए हैं आज के सीरीज से। तो ये पहला, और रोज के ऊपर में आज के बाद एक और सीरीज आएंगे, यानी दो सीरीज में फाइनली रोज चैप्टर के जितने एमसीक्यू है वो आपको कवर करा दिए जाएंगे। ठीक है, तो चलिए बिना समय बर्बाद किए हुए आज का ये पहला प्रश्न रहा आपका रोज से। सच्चिदानंद हीरानंद वात्सायन, जिनको शॉर्ट में इतने बड़े नाम जो देख रहे हैं उनको शॉर्ट में एक नाम कहते हैं, इनको कहते हैं अज्ञेय। तो अज्ञेय द्वारा जो है वो लिखी हुई कहानी कौन सी है? क्या तिरिछ है, या रोज है, या उसने कहा था, या फिर सुखमय जीवन? सही जवाब आप कमेंट में करेंगे या फिर आप पेज में या कहीं भी एक लिखेंगे कि, और लास्ट में आप बताएंगे कि 10 में से कितने सही है और कितने गलत है। तो सच्चिदानंद हीरानंद वात्सायन यानी जिनको शॉर्ट में अज्ञेय कहते हैं, इनकी रचना है आपका रोज। और रोज क्या है भाई? तो रोज एक कहानी है। ठीक है, रोज क्या है तो कहानी है। कहानी कैसी है वो बीच बीच में थोड़ी थोड़ी आपको बताते चलेंगे, ऐसे ऑलरेडी आप पहले से पढ़े हैं, केवल आपको याद दिलाना है। तो ये अज्ञेय जी की रचना है आपके रोज। कई बार ऐसे दे दिए जाएंगे कि रोज ही लिखे जाएंगे और लिखेंगे कि रोज किन की रचना है। अब वहां अलग अलग जो है वो निबंधकार, कहानीकार जो राइटर्स है उनके वहां पे नाम लिखे जाएंगे। तो आप ऐसे भी याद रख सकते हैं कि रोज रोज तुम जो सनम, एक गाना आता है ना कि रोज रोज तुम जो सनम ऐसे करोगे, हम जो रूठ जाएंगे तो आंख मलोगे, क्या बोलते हैं, आंख मलोगे कि हाथ मलोगे। तो जिसी गाना का लास्ट पंच लाइन गिरता है जहाँ पे सम, जहाँ पे गीत में आता है कि हम जो रूठ जाओगे, हम जो रूठ जाएंगे तो आंख मलेंगे, तो गे जैसी गिरता है तो आप कहिए कि गे तो गे, समझ रहे बात ना। तो गे तो क्या कर देना है, आगे। रोज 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 लिखा रहेगा आपसे कि रोज के लेखक, तो कहिए रोज है, तो रोज रोज तुम जो सनम ऐसे करोगे तो आगे कर दीजिएगा, राइटर हो जाएंगे आगे। ठीक है, चलिए अगले सवाल है आपसे अज्ञेय जी से कि अज्ञेय जी मूलतः क्या है। अज्ञेय जी से सवाल है बहुत बढ़िया और प्यारा सा कि ये मूलतः क्या है, निबंधकार है, उपन्यासकार है, कहानीकार है या फिर व्यंग्यकार है। तो आप सब जानते हो कि अज्ञेय जी जो है वो क्या है भाई, तो कहानीकार है। यदि आप सी उत्तर चूज किए हैं सेकंड का तो एक नंबर और आपके झोली यानी खाते में चले गए। अगले सवाल है भाई अज्ञेय जी से कि अज्ञेय जी ने इंटर कहाँ से किए थे, क्या मद्रास क्रिश्चियन कॉलेज से किए या पंजाब कॉलेज से या फॉरमन कॉलेज से या फिर इनमें से कोई नहीं। तो फटाफट से बताएंगे। ऐसे बता दें आपको अज्ञेय जी का जन्म 1911 ईस्वी में हुआ था, जब जब भारत की राजधानी जो है वो कलकत्ता से कहाँ आई थी, दिल्ली आई थी। इसके अलावा उन्नीस सौ पचासी में आप सब जानते होंगे कि कांग्रेस के, कांग्रेस की स्थापना हुई है। इसके दो साल बाद इनका निधन हो जाता है, यानी उन्नीस सौ सत्तासी ईस्वी में जो है वो इनका निधन हो जाता है। जहां पे आप पढ़ते होंगे कि बदरुद्दीन तैयबजी जो है वो उनको कांग्रेस के प्रथम मुस्लिम अध्यक्ष बनाए जाते हैं मद्रास में ही, और वही उसी वर्ष जो है इनका निधन हो जाता है। तो ये जन्म और मरण का एक, अगर आप वो पढ़े होंगे कि मुस्लिम अध्यक्ष कब बन रहे हैं, कौन बन रहे हैं, और उन्नीस सौ अगर आप सत्तासी वाली डेट पढ़े होंगे तो लिंक कर लेंगे, और नहीं तो याद रखेंगे आप तो उन्नीस सौ ग्यारह में इनका जन्म हुआ है और उन्नीस सौ जो है वो सत्तासी में इनका मृत्यु हुआ। और ये इंटर कहाँ से किए हैं, तो मद्रास क्रिश्चियन कॉलेज से किए। ठीक है, चलिए अगले सवाल की तरफ बात कर लेंगे। तो अंगे, आ, ये सवाल है कि भाई आ, अज्ञेय जी अज्ञेय जी आ, पहली कहानी कब प्रकाशित हुई। यहाँ पे थोड़ा सा मिस्टेक है, अज्ञेय जी की होगा, ठीक है। अज्ञेय जी की पहली कहानी कब प्रकाशित हुई, 1920 में, 1924 में, 1928 में या फिर 1932 में। तो अज्ञेय जी की पहली जो कहानी प्रकाशित हुई वो हुआ आपका 1924 ईस्वी में। ठीक है, तो यदि आप बी उत्तर चूज किए थे तो एक अंक और आपके खाते में चले गए। अगले बहुत बढ़िया सा सवाल ये है आपका, इंपॉर्टेंट है कि महेश्वर की पत्नी का नाम क्या है। इस कहानी में महेश्वर कौन है आप जानते होंगे। महेश्वर की पत्नी का नाम बताना है, क्या मालती है या लालती है या प्रभावती है या फिर आपके कलावती है। ठीक है, तो जो लेखक अज्ञेय जी हैं, जिनके बचपन के साथ जो लड़की खेली थी कूदी थी, ठीक है, साथ में ही पढ़ी लिखी सारी कुछ थी, तो उनका जब शादी हो जाता है उस लड़की का नाम मालती होता है और मालती के ही पति है, उनका नाम क्या है तो भाई महेश्वर है। ठीक है, और महेश्वर क्या करते थे पेशे से, तो आप सब जानते हो कि महेश्वर जो है वो डॉक्टर थे। क्या थे, तो डॉक्टर। जनरली याद रखेंगे कि महेश्वर जो थे वो डॉक्टर थे। महेश्वर कौन हो गए, तो मालती के पति हो गए, हस्बैंड हो गए। और मालती के ऊपर में उनकी दुख दर्द को बयां करने के पूरी कहानी है रोज, ठीक है, कि कैसे मालती सुबह से लेकर रात तक काम करती है और अब अपने पति के घर आने का पूरा इंतजार करती है, उस उसकी जो भी दर्द है वो दर्द को लेखक बयां करने का प्रयास कर रहे हैं। हालांकि ये कहानी जब भी लोग पढ़ते हैं तो एक महिला खुद को एक महिला की जगह रख करके देखती है, भावुक होती है। बहुत सारे पुरुष बच्चे जो होते हैं और पुरुष भी टीचर हो चाहे बच्चे हो, वो भी भावुक हो जाते हैं। लेकिन दरअसल ये बातें अगर देखें तो कोई एक घर की कहानी नहीं है। अगर सौ अगर पति पत्नी का अगर आप घर देखते हैं उसमें से लगभग नब्बे नब्बे प्लस घरों में इसी तरह के महिलाओं के हाल कहीं ना कहीं देखा जाता है। ठीक है, तो इस पे गौर थोड़ा सा करना पड़ेगा। और अच्छी चीजें हैं कि यहाँ पर भी लेखक सबकी नजर को खींचते हैं, जो दुख दर्द है उसको सबके सामने लाते हैं। आगे ठीक है, थोड़ा सा वर्डिंग मिस्टेक यहाँ पे होगा, आपको अजय ऐसे करके लिख रहा होगा, आप आगे समझिएगा। अजय जी के कौन सी कहानी गैंग्रीन शीर्षक नाम से प्रसिद्ध है? ठीक है, छोड़ा हुआ रास्ता या फिर विपथगा या ये तेरे प्रतिरूप या फिर रोज। तो ये जो है आपका गैंग्रीन जो है वो रोज को ही कहते हैं। ठीक है, रोज का ही अन्य नाम कह लीजिए या पूर्व का नाम कह लीजिए, ठीक है, वो आपका गैंग्रीन ही है जिसको रोज कहते हैं। अगले सवाल है आपके कि लेखक कितने वर्षों बाद मालती से मिलने आए थे या आए थे या गए थे, जो भी हो। लेखक आप जानते होंगे कि उनका एक कुली भी था सामान ढोने के लिए, ठीक है। तो लेखक जो है वो मालती के यहाँ जाते हैं तो कितने वर्ष के बाद गए थे भाई? दो वर्ष के, चार वर्ष, पांच वर्ष या फिर आठ वर्ष। तो ये गए थे आपके चार वर्ष। तो अगर आप भी उत्तर चूज कर लिए थे या करने के लिए सोच भी रहे हैं तो एक अंक आपके खाते में चले गए। बताइएगा कि मालती के पति किस बीमारी का ऑपरेशन करके आए थे? जब लेखक उनके घर पहुंचे तो जब घड़ी का टाइम उनके पति का खाने के टाइम का हो गया तो दोपहर के खाने के समय को लेकर उसका जो हस्बैंड है वो घर पे आए थे। तो वो कौन सी बीमारी का ऑपरेशन करके आए थे? पथरी के, कैंसर के, गैंग्रीन के या फिर आपके इनमें से कोई नहीं। तो गैंग्रीन जो लिखा हुआ है यहाँ पे बुक्स पे भी आपकी इसकी चर्चा है। तो ये ही बीमारी के वो डॉक्टर थे, याद रखेंगे, इनके पति मालती के पति, ठीक है, मालती के जो पति महेश्वर थे तो वो आपके गैंग्रीन बीमारी का इलाज करते थे। ये एक तरह से जैसे गोर में कुछ गड़ जाता है, जिसको गांव में हम लोग कंटा उंटा टाइप के कहते हैं, ठीक है, तो उस तरह से खेत खलिहान में लोग काम करते हैं, जाते हैं और पैरों में या कहीं उस तरह के गड़ जाते हैं तो धीरे धीरे कहते हैं ना कि पक जाता है, ठीक है, तो वो जख्म जैसा रूप ले लेता है और बड़ा हो जाता है। समय कभी ऐसा आ जाता है कि फिर उसको काटने का भी जरूरत आ जाता है, तो उसी बीमारी को ही कहते हैं गैंग्रीन, ठीक है। तो उसी बीमारी का ये ऑपरेशन इलाज किया करते थे। मालती के पति का नाम क्या था? मालती के पति का नाम क्या है? पिछली बार पत्नी का नाम लिखा गया महेश्वर की पत्नी, तो आप मालती, तो ये तो हल्का है कि मालती के पति का नाम क्या है भाई, तो महेश्वर है, ठीक है, बी उत्तर यहाँ सही होगा। और आज का लास्ट प्रश्न है, सबको ठीक करके जाना है भाई कि भारतीय ज्ञानपीठ द्वारा अज्ञेय जी को कौन सा पुरस्कार मिला था?
ठीक है, क्या पद्मश्री मिला है या पद्म विभूषण मिला है या भारतीय ज्ञानपीठ पुरस्कार या इनमें से कोई नहीं। तो इसमें आपका भारतीय ज्ञानपीठ द्वारा इनको दिया गया था, भारतीय ज्ञानपीठ। तो ये आपका जो है रो, रोज जो आपका कहानी था उस रोज कहानी में से आपको 10 क्वेश्चन कराएं और 10 से 15 क्वेश्चन आपको और सेकेंड वाला अगले वीडियो में देंगे। इसके बाद अगर ये दो अगर आप देखे होंगे तो रोज शीर्षक से सारे ऑब्जेक्टिव एमसीक्यू आपके क्लियर है। बाकी आपको वीडियो कैसा लगता है आप अपनी राय जरूर दे, दें, या फिर वीडियो में और इम्प्रूवमेंट की जरूरत है और कुछ भी आपकी राय है आप राय दें, चूंकि आपकी राय हमारे लिए हमारे सलाखों पर है, ठीक है, सर्वोत्तम है, उसी आधार पे आगे की सारी चीजें कोशिश करेंगे। जो भी आपका डिमांड हो, जो भी वीडियो में कुछ कमी रह जाती है, उन सब के ऊपर में आप टिपा टिप्पणी एकदम स्वतंत्र होके कर सकते हैं, ठीक है, ताकि उसी पर हम लोग काम करेंगे। और आपको धीरे कोशिश करते हैं कि आप प्रसन्न रहे, चैनल से जुड़े रहे, ठीक है, और आपका भी लाभ होगा, इससे हमारा भी लाभ होगा, ठीक है। किसी तरह का कोई भी डाउट वगैरह है तो आप कमेंट में करेंगे। बाकी वीडियो हिंदी का कैसा लगता है ये भी आप कमेंट में करेंगे। हम मिलते हैं आपसे अगले दिन अगले वीडियो सीरीज में, तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद, अल्लाह हाफिज, आपका दिन शुभ हो, राधे राधे।